नमस्ते, मेरा नाम आशीष दीक्षित है और आप इस वक्त India News का डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं। टीवी के राम अरुण गोविल ने आज जो है मेरठ से बीजेपी का पर्चा भर दिया है, अपना पर्चा भर दिया है। जब वो नामांकन उन्होंने किया तो उन्होंने अपनी पूरी संपत्ति बताई। आज आपको हम बताएंगे कि टीवी के राम कितने धनवान हैं, जो चुनाव आयोग में उन्होंने पर्चा दाखिल किया है और उन्होंने उसमें क्या लिखा है। उन्होंने लिखा है, सबसे पहली उनकी संपत्ति तो आप जानकर हैरान हो जाएंगे या फिर आपको पता लगेगा, क्योंकि आमतौर पर जो पॉलिटिशियन होते हैं उनकी छवि बेदाग नहीं होती। लेकिन खास बात यह है कि टीवी के राम की छवि बिल्कुल बेदाग है। आ, पहली संपत्ति उनकी ये हो सकती है। सबसे अच्छी बात यह है, पर्दे पर भगवान रा-, भगवान, भगवान राम ने, आपने देखा होगा, रावण का वध किया था, लेकिन उन पर कोई भी, अ, ऐसा कोई क्रिमिनल जो है मुकदमा नहीं है, ना ही उनके पास शस्त्र है, लाइसेंस है उसका। और इसके अलावा, अ, उनके पास एक मर्सिडीज कार है जिसकी कीमत करीब तिरसठ लाख रुपए है। अरुण गोविल के पास कैश में तीन लाख पिछहत्तर हजार रुपए हैं। बैंक अकाउंट में करीब करीब एक करोड़ रुपए के आसपास है उनके पास। पत्नी जो है उनकी लेखा, उनके पास करीब करीब चार लाख रुपए कैश है और उनके जो पत्नी है उनके बैंक अकाउंट में करीब करीब साढ़े अस्सी लाख रुपए है। अरुण गोविल ने शेयर बाजार में करीब एक करोड़ रुपए लगा रखे हैं अपने, एक करोड़ बाईस लाख रुपए। और म्यूचुअल फंड की बात करें तो करीब करीब आ, आ, हमारे साथ कमला है। कमला, शेयर बाजार में अरुण गोविल के करीब करीब आ, एक करोड़ बाईस लाख रुपए लगे हैं और म्यूचुअल फंड में जो है उनके सोलह लाख रुपए, करीब साढ़े सोलह लाख रुपए निवेश उन्होंने म्यूचुअल फंड में किया है। इसके अलावा करीब करीब ये करीब करीब इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख दो करोड़ बयासी लाख, करीब करीब तीन करोड़ के आसपास उन्होंने कई कंपनियों के शेयर ले रखे हैं। इसके अलावा उनके पास 220 ग्राम सोना है जिसकी कीमत है करीब करीब 11 लाख रुपए, जबकि पत्नी के पास 600 ग्राम सोना है और उसकी कीमत करीब करीब 33 लाख रुपए के आसपास है। अचल संपत्ति की बात करें तो पुणे में एक प्लॉट है और मुंबई अंधेरी वेस्ट में उनका घर है, दो टावर हैं, दो फ्लैट हैं उसमें जहां वो रहते हैं। खास बात यह है कि मर्सिडीज कार भी है, शेयर बाजार में पैसा भी लगा हुआ है, तमाम चीजें हैं, लेकिन वो कर्जदार हैं। टीवी के राम कर्जदार हैं, उन पर करीब करीब 14 लाख रुपए का कर्ज है। यानी कि उन्होंने कार लोन ली थी बाई 2022 में, शायद उन्होंने मर्सिडीज ली थी, उस पर आ, करीब करीब 14 लाख का लोन है, आ, जो उन्होंने एक्सिस बैंक से लोन लिया था। टीवी के राम आज उन्होंने नामांकन कर दिया। उनका एक इनका ये छवि उनकी बेदाग है, सबसे पहली खास बात तो ये है, उन पर कोई आपराधिक मुकदमा नहीं है। क्या लग रहा है जो वहां से अतुल प्रधान कैंडिडेट हैं, क्या लग रहा है उनकी साफ छवि और जिस तरीके से यूपी में आप देख रहे हैं कैसे भगवामय की बात राम मंदिर बनने के बाद हो रहा है, उनकी जीत कितनी ठीक लग रही है, होगी नहीं होगी, क्या लग रहा है?
देखिए, अरुण गोविल की जीत अब 60% मान के चलिए, ठीक है, उनकी छवि बहुत अच्छी है, एक तो राम की भूमिका वाली बात है, लेकिन मेरठ से जो समाजवादी पार्टी ने जिसको टिकट दिया है अतुल प्रधान, अतुल प्रधान बहुत मजबूत नेता है। 2022 के विधानसभा चुनाव में अतुल प्रधान ने संगीत सोम को, जो बहुत बड़ा नाम सरधना से, संगीत सोम को उन्होंने लगभग 18 से 20 हजार का कुछ मार्जिन था जो मुझे याद है, 18 से 20 हजार के मार्जिन से विधानसभा चुनाव उन्होंने संगीत सोम को हराया था। तो जिस तरीके से अतुल प्रधान ने वो जीत हासिल की, पूरे प्रदेश में उसकी चर्चाएं हुई कि भाई ये अतुल प्रधान है कौन। दरअसल जहां तक मुझे याद है कि 2012 में पहली बार चुनाव लड़े अतुल प्रधान, चुनाव हार गए संगीत सोम के खिलाफ। फिर 2017 में चुनाव लड़े संगीत सोम के खिलाफ, फिर चुनाव अतुल प्रधान हार गए। लेकिन 2022 में जब तीसरी बार उनको मौका मिला तो उन्होंने लगभग 18 से 20 हजार, जो मैं कह रहा हूं, उतने मार्जिन से विधानसभा का चुनाव जीतना बहुत बड़ी बात होती है, 18 से 20 हजार। इस जो जीत मिली और उसी का नतीजा है कि अखिलेश यादव ने मेरठ से अतुल प्रधान पर दाव लगाया है। रही बात गोविल की, तो छवि उनकी बहुत अच्छी है और इस वक्त हर जगह बीजेपी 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 है, राम में और राम की बात है और अयोध्या में राम मंदिर बना हुआ है, तो माहौल तो बिल्कुल हर तरीके से बीजेपी के पक्ष में है।
राम मैं टीवी के राम
लेकिन कोई क्लियर कट ये कह दे कि इस बार अरुण गो-, गोविल वहां से चुनाव जीत जाएंगे तो मुझे नहीं लगता। हाँ, जीत सकते हैं, जीतेंगे, लेकिन फाइट, फाइट होगी।
एक एक ये भी, एक एक ये भी
अतुल प्रधान को आप बिल्कुल हल्के मत लीजिएगा, क्योंकि मैंने बताया है कि संगीत सोम को हराना बहुत बड़ी बात थी उत्तर प्रदेश में।
नहीं नहीं, एक वही वही मैं कह रहा हूँ, एक वो विधानसभा चुनाव था, लेकिन इसमें एक चीज ये भी है कि आ, जो आदमी जमीन स्तर पर लोगों के बीच रह रहा है और वो वोट मांग रहा है, उनकी सुख दुख में शामिल है, एक एकदम से पैरासूट है, भले वो मेरठ के हैं, भले ही मेरठ के हैं वो, लेकिन एकदम से आके मुंबई से आके सीधा चुनाव लड़ना, और जो लोग चुनाव लड़ना चाहते होंगे, कुछ लोग चाहते हो कि होंगे कि राजेंद्र अग्रवाल का टिकट कटे तो मैं लड़ूं, उनकी जगह मैं हूं, लेकिन एकदम से आके मेरठ में आके कार्यालय चुनाव, प्रभारी चुनाव का सब कुछ सिस्टम देखना, मुझे लगता है कि अंदर से अगर लोग वोट करेंगे तभी करेंगे, नहीं तो अगर जो सोचेगा तो काट देगा।
बिल्कुल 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 पैराशूट वही कोई अरुण गोविल कोई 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 पॉलिटिशियन नहीं रहे, हाँ बस बैठ गए। हाँ बिल्कुल, देखिए ठीक है, बीजेपी ने टिकट दे दिया, कैंडिडेट हो गए, नामांकन हो गया, लेकिन इंटरनल की बात करें तो हर कोई खुश नहीं है, क्योंकि आप बाहर से आए, आपको टिकट मिल गया, क्यों? क्योंकि माहौल बनाना था, ऊपर से आप राम के किरदार मेरे दिख चुके हैं, राम मंदिर बन चुका है। और मेरठ, मेरठ ऐसी सीट है जहां पे जो कहते हैं ना कि अगर समीकरण देखें तो मुस्लिम बाहुल इलाके कई हैं, तो वहां कैसे मैनेज करना है, कैसे वोटों को एक साथ रखना है, इसके लिए गोविल जी को लाया गया है। लेकिन मैं फिर वही कह रहा हूँ कि वन साइडेड नहीं होगा इस बार मेरठ का चुनाव, वन साइडेड नहीं होगा। जिस तरीके से अरुण अतुल प्रधान को मैदान में उतारा गया, वन साइडेड नहीं होगा। वो बाहर से आए हैं, नाराजगी तो होगी, भले कोई खुल के ना कहे कि उनको विरोध ना करे बीजेपी में, लेकिन अंदरूनी तौर पर विरोध होता है जब कोई बाहर से कोई आए और उसे टिकट दे दिया, खासकर वो नेता ना हो, जो आदमी वहाँ पाँच साल से दस साल से लगातार मेहनत कर रहा है, सोच रहा है कि उसे टिकट मिलेगा, लेकिन आप किसी बाहरी को लाके टिकट देते हो तो, तो विरोध होता है, भले ही वो बाहर विरोध ना है, लेकिन मन ही मन में विरोध होता है और ये कहीं ना कहीं जो वोटिंग के दौरान असर डालेगा।
राम लहर है, राम में सब कुछ है, लेकिन मेरठ में वो जीतेंगे नहीं जीतेंगे बड़ी बात। हमारे साथ दीपांशी हैं, मेरठ की रहने वाली हैं, और दीपांशी खरखौंदा की रहने वाली शायद, मैं सही जगह नाम अगर बुला रहा हूँ तो क्या लग रहा है कि मेरठ में रहने वाली भी हैं और मेरठ में अरुण गोविल भी हैं, आपके राम टीवी के चुनाव प्रचार में हैं, मतलब मैदान में हैं, क्या लग रहा है जीत पाएंगे नहीं जीत पाएंगे, क्या लग रहा है?
जी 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 बिल, बिल्कुल। जी। जी जी। अभी इस पे सियासत जो है वो थोड़ी गर्म है। हालांकि मेरठ के लोग जो है ना अरुण गोविल जी को बहुत प्रभु राम की तरह पूजते हैं, उनके चरणों में अपना दिल रखने के लिए तैयार है, बट जहाँ बात राजनीति की आ जाती है ना तो वहाँ पे मेरठ की जो पसंद है ना वो कुछ और है। जातिवाद कह लीजिए आप, ये कह लीजिए कि किसको कितनी समझ है पॉलिटिक्स की, तो वो वहाँ उस नज़रिए से अगर अभी जो देखा जाए कि किस तरह से माहौल चल रहा है मेरठ में, हाल ही कुछ दिनों पहले होली से पहले मेरे घर वाले गए थे तो बता रहे थे कि अभी जो पॉलिटिक्स को लेके माहौल चल रहा है तो वो अरुण गोविल जी के लिए थोड़ा फिफ्टी फिफ्टी वाला केस बन सकता है, क्योंकि उनको लगता है कि वो पॉलिटिक्स के हिसाब से उतने अभी सक्षम नहीं है या थोड़े सीधे ना रह जाएं, जिससे कि थोड़ा मेरठ में प्रोग्रेस वगैरह में आगे कोई दिक्कत ना हो, या फिर जो विपक्ष के लोग हैं वो उनको ज़्यादा घेराव में लेके मेरठ का ही नुकसान ना हो जाए। तो ऐसे में हो सकता है कि सियासत पलट जाए। जो बीजेपी ने उनको एज अ कैंडिडेट राम के तौर पे उतारा है कि राम मंदिर भी बन गया है, तो वो जो इफेक्ट है या फिर वो जो ट्रिक है वो शायद उल्टी ना पड़ जाए। बाकी देखना होगा कि कौन कितने ज़्यादा वोट्स डालते हैं, वो तो चार जून को पता ही चल जाएगा।
वो चार बात तो सही कह रही है कि मेरठ में घाघ बैठे हुए हैं और राम कहीं सॉरी राम कहीं सीधे ना पड़ जाएं, क्योंकि राम की छवि मुस्कुराने वाली है और यहाँ मेरठ में दबंगों की दबंग है यहाँ पर एक से एक। तो मुझे लगता है कि और लोगों से बात करते हैं, मुझे लगता है कि मेरठ में कहीं प्रभु राम की जो सौम्य छवि है, जो उनके चेहरे पर मंद मंद मुस्कान है और जिस तरीके से वो रहते हैं। आ, हमारे साथ गौरी शंकर जी हैं। गौरी शंकर जी, मेरठ में अतुल प्रधान वर्सेस अरुण गोविल है। अरुण गोविल जी ने आज नामांकन कर दिया, उन पर कोई भी आपराधिक मुकदमा नहीं है, उन उन उनके पास कोई शस्त्र नहीं है, एकदम सीधे साधे से हैं, मुंबई में रह के इतनी फिल्मों में काम करके कोई कंट्रोवर्सी नहीं हुई। अब इतना सीधा इंसान अगर मेरठ में आके, भले ही वो मेरठ के हैं, मेरठ में आकर चुनाव प्रचार चुनाव लड़ रहे हैं, तो क्या लग रहा है कि कितनी जीत है, अंदर क्या चल रहा है? क्या आप तो सर्वे करते हैं, अंदर क्या चल रहा है मेरठ में?
देखिए, मेरठ मेरठ का जो चुनावी समीकरण है उसको समझने की ज़रूरत है। मेरठ में चुनाव न तो अरुण गोविल लड़ रहे हैं, ना दूसरी पार्टियां लड़ रही हैं, बल्कि मेरठ को जीतना बीजेपी के लिए नाक का सवाल है।
अब हो गया है।
हाँ, नाक का सवाल है। नाक का सवाल इसलिए है कि श्री राम का मंदिर बना, श्री राम के सबसे बड़े पूजनीय अगर एक मॉडर्न अवतार के तौर पे देखा जाए तो अरुण गोविल जी का नाम आता है। अरुण गोविल जी को लोग देख करके श्री राम की भक्ति में लीन भी हो जाया करते थे पहले, तो उनकी एक अलग छवि है, उनकी एक अलग प्रोफाइल है। उस आधार पर लोग ठीक है वोटिंग करेंगे, लेकिन सिर्फ वही आधार नहीं है जिस आधार पर लोग वोटिंग करेंगे। आधार यहाँ पर मोदी फैक्टर, आधार यहाँ पर बीजेपी का जो नारा है 400 पार, इस 400 पार के लिए मोदी और मोदी की तमाम टीम मतलब पूरी तरह से जोर लगाएगी कि हम मेरठ जीत जाए।
नहीं, वो जोर लगाने बात अलग है। देखिए आरएलडी देखिए मेरठ जो है जाटों का लैंड है, मेरी बात समझिए, आरएलडी उनके साथ आ गई है, लेकिन आरएलडी के साथ वोटर था मुस्लिम।
नहीं अरुण, नहीं मैं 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 बता रहा हूँ, मैं हाँ मैं समझ गया, मैं समझ गया। हाँ। हम्म हम्म हम्म
आरएलडी मतलब जाट और मुस्लिम पश्चिमी उत्तर प्रदेश खासतौर तौर पर मेरठ में एक एक मजबूत समीकरण है।
हम्म
अब आरएलडी उधर चली गई तो आरएल जाट और मुस्लिम अलग अलग हो गए, समझिए।
हम्म हम्म
तो जातिवाद बहुत है मेरठ में और एक से एक एक से एक दबंग नेता है, तो क्या जीत पाएंगे, ये बड़ा सवाल है।
बहुत ज़्यादा है। हाँ, लेकिन लेकिन देखिए देखिए यहाँ मैं वही कह रहा हूँ, वही कह रहा हूँ कि बीजेपी के पास सबसे बड़ा एक ब्रह्मास्त्र के तौर पे इस्तेमाल करने के लिए राम मंदिर का मुद्दा है। राम मंदिर राम मंदिर मुद्दे के पीछे अरुण गोविल का चेहरा भी है, इस बात को समझिए। वहाँ पर वहाँ पर ना तो मुस्लिम ठीक है वोट नहीं करेंगे, लेकिन जाट भी बीजेपी के पक्ष में आएंगे। बाकी जो दूसरे वोट यादव का नहीं कह सकते हैं, लेकिन राम मंदिर बनने के बाद यादव यादव के वोट बैंक में सेंधमारी तो बीजेपी जरूर थोड़ा बहुत जरूर करेगी, ऐसा नहीं है, है ना, उस आधार पर देखने की कोशिश करें तो।
यादव
लेकिन आ, मेरठ में अगर सिर्फ इस आधार पे कह देंगे कि वहाँ पे आरएलडी से अलग हो गया मुस्लिम, अब जाट रह गया, अब यादव नहीं वोट करेंगे, वहाँ का चुनावी समीकरण में मुझे पता है जातीय समीकरण वहाँ पर कितना हावी है, जाट का, यादव का, इसके बावजूद मैं कह रहा हूँ वहाँ सबसे बड़ा फैक्टर आज की तारीख में बना हुआ है मंदिर, राम मंदिर।
हम्म हम्म
और राम मंदिर के बाद अरुण गोविल, चूंकि अरुण गोविल श्री राम हक का रोल किए थे, तो उस रूप से लोग वहां पर देख रहे हैं। तो चाहे जाट हो चाहे यादव हो, मैं आपको एकदम दावे के साथ कह रहा हूं, कम से कम सेंधमारी होगी तो 25 परसेंट से कम नहीं होगी मेरठ में। और जीतने का सबसे बड़ा आधार अरुण गोविल का यही है भी, इस बात को समझिए। और मेरठ का जीतना बीजेपी के लिए नाक का सवाल है, क्योंकि बीजेपी अरुण गोविल को अगर वहां से नहीं देती तो हो सकता है नाक का सवाल न रहता मेरठ, लेकिन अरुण गोविल को वहां से टिकट दिया गया तो बड़ा नाक का सवाल है बीजेपी के लिए। बीजेपी तमाम हथकंडा वहां पर इस्तेमाल कर करेगी किसी तरह से वो उस सीट को जीतने के लिए। और और चुनावी समीकरण भी इस वक्त बीजेपी के पक्ष में दिख रहा है।
नहीं, वो तो दिख रहे हैं। खैर हमारे साथ हम
जिस कास्ट फैक्टर की बात कर रहे हैं ना, दरअसल कास्ट फैक्टर।
अभी फिलहाल वहाँ उतना काम नहीं करेंगे।
कास्ट फैक्टर काम नहीं करेगा मेरठ में, इस बार नहीं करेगा, खासतौर पे कह रहे हैं इस बार कास्ट फैक्टर काम नहीं करेगा। लेकिन जो बाहरी प्रत्याशी वाला फैक्टर है, भले वो वहां के रहने वाले हैं लेकिन मुंबई में रहे हैं, मुंबई में रहे हैं, ये मेरठ से टीवी के राम क्या जीत पाएंगे चुनाव? इतने सीधे हैं, सौम्य हैं, एक भी मुकदमा नहीं है, शस्त्र भी नहीं है, संपत्ति भी नॉर्मल है, इतने बड़े फिल्मों में काम, कई फिल्मों में, सीरियल में काम किया, आज उन्होंने अपना हलफनामे में डाला दिया, सब कुछ बताया मेरे पास क्या है क्या नहीं है। क्या उनकी सौम्य छवि, क्योंकि मेरठ दबंगों का इलाका है, जाति फैक्टर भी है, क्या उनकी सौम्य छवि के चलते ही वो जीत पाएंगे चुनाव, या उनको हथकंडे अपनाने पड़ेंगे बीजेपी को, या उनको नहीं बीजेपी को वहां पे जीत के लिए अपने तमाम साम दाम दंड भेद अपनाने पड़ेंगे उनको जिताने के लिए?
देखिए, मथुरा में हेमा मालिनी जीत जाती हैं, एक बाहर से आती हैं कैंडिडेट, जबकि अरुण गोविल का मेरठ से एक पुराना नाता है, वहाँ उनका बचपन बीता है, वहाँ उनकी स्कूलिंग हुई है, जैसा कि उन्होंने कई जगह इंटरव्यू में कहा है।
हम्म। हम्म।
तो अब जब हर तरफ ये गूंज रहा है गीत कि अयोध्या में राम आए हैं, तो मेरठ में तो साक्षात राम आए हैं, तो उनको कौन हराएगा?
हम्म। हम्म।
वो तो जीतने वाले हैं और अच्छी मार्जिन से जीतने वाले हैं। क्योंकि देखिए, इस तरह के किरदारों को लेकर एक नैरेटिव जो मोदी गवर्नमेंट या बीजेपी के जो सूरमा हैं वो बनाना चाहते हैं कि हमारा भारतीय संस्कृति से कनेक्शन है, हमारा राम से कनेक्शन है और हमारा उन किरदारों से भी कनेक्शन है जो राम को समझते हैं, राम को आत्मसात किया है। आपने देखा होगा कि जब अरुण गोविल राम की भूमिका करने के बाद शहरों में निकलते थे तो बूढ़ी बूढ़ी माताएं उनके पाँव में झुक जाती थी। तो वो जो एक छवि है, तो मुझे लगता है कि इसका फायदा मिलेगा और मेरठ में अरुण गोविल की जीत पक्की और गारंटी वाली है।
तो जीत की गारंटी वाली, जीत की गारंटी है, इसीलिए मोदी जी ने अपनी गारंटी राम आए हैं और वहां पे अरुण गोविल को उतारा है।
राम आए हैं भाई,
अब देखना होगा कि भाई वो जीत पाते हैं नहीं जीत पाते हैं। क्यों नहीं नहीं, राम आए हैं वो तो अब मेरी श्रद्धा का विषय है कि राम आए हैं, राम हैं, राम आए हैं, क्या राम हैं, मेरी श्रद्धा का विषय है वो।
आपके मन में क्या है, राम आए हैं कि नहीं आए हैं?
और राम मंदिर बना और तमाम चीजें हुई, मुझे भी खुशी हुई, लेकिन वो चीजें अलग है, श्रद्धा अलग है, सियासत अलग है। राम मंदिर में तमाम सियासत हुई, राम मंदिर आंदोलन के चलते एक पार्टी खड़ी हुई, तो वो सियासत अलग है। राम की बात जहां तक है वो मेरी श्रद्धा की बात वो अलग है।
नहीं, देखिए, श्रद्धा, आस्था और ये जो आप बोल रहे हैं कि सियासत अलग है, ये नहीं है। आज की तारीख में आप देखिए एक वेव जो है, एक राम अयोध्या से एक वेव निकली है।
तो क्या आप कहना चाहते हैं बीजेपी राम लहर पर सवार होकर जीतना चाहती है चुनाव?
नहीं, वो है, वो एक लहर है तो है।
आप कहना, यही कहना चाह रहे हैं।
आप अगर ये कह लहर ना होती तो क्यों हम चौबीस के चुनाव से पहले मंदिर को शुरू करते?
लेकिन धर्म के आधार पर वोट मांगना कहाँ तक जायज़ है? किसी धर्म के आधार पर हो, चाहे वो कोई भी धर्म हो।
नहीं, धर्म देखिए, धर्म, संस्कृति सब आपका हिस्सा है। आप कहते हैं, कहें, आप कहें ना कहें, आप चाहें ना चाहें, लेकिन जब आप लार्जर डेमोक्रेटिक सेटअप में जाते हैं तो आपकी आस्थाएं, आपकी आइडेंटिटीज, आपके जो आग्रह हैं वो काम करते हैं कहीं ना कहीं।
कई कई मैं तो
और जो लोग जिस चीज़ से कनेक्ट करते हैं, जिससे प्यार करते हैं, अगर वो चीज़ हासिल होती है तो उसका असर दिखता है। और वैसे ही इन चुनाव में भी दिखना चाहिए।
वैसे मुझे समझ नहीं आ रहा है कहना क्या चाह रहे हैं। <laughs> आपको अगर समझ में आया तो हमें बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और आप क्या चाहते हैं कि टीवी के राम मेरठ से संसद जाएं या ना जाएं, हमें नीचे बॉक्स में लिख के बताइए। नमस्ते।
धन्यवाद।